हेलो एवरीवन, हम पढ़ने जा रहे हैं हिंदी साहित्य इतिहास का प्रश्न नंबर 28। कवियों के स्थान दिया है तथा दूसरी ओर इसे आठ से भी अधिक कालखंडों में विभक्त किया है। इस क्षेत्र में उन्हें पूर्ववर्ती इतिहासकारों से अधिक सफलता मिली है। इतिहास के रूप में इस ग्रंथ की विशेषता यह है कि इसमें कवियों के विवरण के साथ साथ साहित्य के विविध अंगों का भी पर्याप्त प्रकाश डाला गया है तथा अनेक अज्ञात कवियों को प्रकाश में लाते हुए उनके साहित्य महत्व को स्पष्ट करने का यत्न किया गया है। कवियों का सापेक्षिक महत्व निर्धारित करने के साथ ही उनकी श्रेणियाँ भी बनाई गई हैं, किंतु काव्य समीक्षा में परंपरागत साहित्य के साहित्य और पद्धति का ही अनुसरण मिलता है। अतः आधुनिक समीक्षा दृष्टि से यह ग्रंथ भले ही बहुत संतोषजनक ना कहा जा सके, किंतु इसमें कोई संदेह नहीं कि इतिहास लेखन की पूर्व परंपरा के आगे बढ़ाने के लिए इस महत्वपूर्ण योगदान है, जैसा कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने स्वयं स्वीकार किया है। वे कहते हैं, कवियों के परिचयात्मक विवरण में प्राय मिश्र बंधु विनोद से ही लिए गए हैं। परवर्ती इतिहासकार के लिए भी यह आधार ग्रंथ रहा है। हिंदी साहित्य इतिहास की परंपरा में सर्वोच्च स्थान आचार्य रामचंद्र शुक्ल का माना जाता है। उनकी रचना हिंदी साहित्य इतिहास उन्नीस सौ उनतीस में प्रकाशित हुई, जो मूलतः नागरी प्रचारणी सभा द्वारा प्रकाशित हिंदी शब्द सागर की भूमिका में के रूप में लिखा गया था तथा जिसे आगे प्रवर्तित व विस्तृत करते हुए स्वतंत्र रूप में पुस्तक का रूप दिया गया। इसके आरंभ में ही आचार्य शुक्ल ने अपना दृष्टिकोण स्पष्ट करते हुए उद्घोषित किया है, जिसमें लिखा है उन्होंने, जबकि प्रयोग देश का साहित्य वहाँ की जनता की चित्रवृत्ति का संचित प्रतिबिंब होता है, तब यह निश्चय है कि जनता की चित्रवृत्ति के परिवर्तन के साथ साथ साहित्य के रूप में भी परिवर्तन होता जाता है।
आदि के अंत तक इन्हीं चित्तवृत्तियों की परंपरा को परखते हुए साहित्य परंपरा के साथ उसका सामंजस्य दिखाना ही सा, हिंद साहित्य का इतिहास कहलाता है। जनता की चित्तवृत्ति बहुत कुछ राजनीतिक, सामाजिक, सांप्रदायिक तथा धार्मिक परिस्थिति के अनुसार होता है। इस उदाहरण से स्पष्ट है कि आचार्य शुक्ल ने साहित्य इतिहास के प्रति एक निश्चय व सुस्पष्ट दृष्टिकोण का परिचय देते हुए युगीन परिस्थितियों के संदर्भ में साहित्य के विकास क्रम की व्याख्या करने का प्रयास किया है। इस दृष्टि से कहा जा सकता है कि उन्होंने साहित्य इतिहास को साहित्यालोचना से पृथक रूप में ग्रहण करते हुए विकासवादी और वैज्ञानिक दृष्टिकोण का परिचय दिया। साथ ही उन्होंने साहित्य इतिहास उन्होंने इतिहास के मूल विषय को आरंभ करने से पूर्व ही आरंभ करने से पूर्व ही काल विभाजन के अंतर्गत हिंदी साहित्य के 900 वर्षों के इतिहास को चार सुस्पष्ट कालखंडों में विभक्त करते हुए अपनी योजना को एक ऐसे निश्चित रूप में प्रस्तुत किया, कर दिया जिससे पाठक के मन में शंका और संदेह के लिए कोई स्थान न रहे। यह दूसरी बात है कि उन्होंने काल विभाजन का आधार न देकर केवल तत्संबंधी रिपीट तत्व संबंधी निष्कर्षों की ही सूचना दी है, किंतु इससे उस युग से अन्य पाठकों को अवश्य लाभ हुआ है जो काल विभाजन की सूक्ष्मताओं के पचड़े में पड़े हुए, पड़े बिना संपूर्ण हिंदी साहित्य को एक दृष्टि से देख लेना चाहते थे। नवोपलब्धि रिपीट नवोपलब्धि तथ्यों और निष्कर्षों के अनुसार अब यह काल विभाजन भी त्रुटिपूर्ण सिद्ध हो गया है, किंतु इसमें कोई संदेह नहीं कि अपनी अति सरलता व स्पष्टता के कारण यह आज भी बहु प्रचलित और बहुमान्य है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल आचार्य शुक्ल के इतिहास के एक अन्य विशेषता है पूरे भक्तिकाल को चार भागों या शाखाओं में बाँटकर उसे शुद्ध दार्शनिक एवं धार्मिक आधार पर प्रतिष्ठित कर देना। उन्होंने इस काल के समस्त साहित्य को पहले निर्गुण धारा और सगुण धारा में और फिर प्रत्येक को दो दो धाराओं ज्ञानाश्रयी शाखा व प्रेमाश्रयी शाखा तथा राम भक्ति शाखा व कृष्ण भक्ति शाखा में विभक्त करके न केवल साहित्य आलोचकों के लिए अपितु दार्शनिक तथा धार्मिक दृष्टि से साहित्यानुसार रिपीट साहित्यानुसंधान करने वाले के लिए भी एक अन्य सरल एवं सीधा मार्ग तैयार कर दिया। इतिहासकार के रूप में आचार्य शुक्ल की सबसे बड़ी विशेषता है क्योंकि कवियों और साहित्यकारों के जीवन चरित्र संबंधी इतिवृत्त के स्थान पर उनकी रचनाओं के साहित्यिक मूल्यांकन को प्रमुखता देना। इस क्षेत्र में उन्होंने एक तो चुने हुए कवियों को ही लिया। जहाँ मिश्र बंधु विनोद में कवि संख्या पाँच हज़ार तक पहुँच चुकी थी, वहाँ उन्होंने उनमें से लगभग एक हज़ार को ही अपने इतिहास में स्थान दिया। फिर उनके विवेचन में उनकी साहित्यिक महत्वता व लघुता का ध्यान रखते हुए उन्हें तदनुसार ही स्थान दिया। वस्तुतः इतिहास के इतने संक्षिप्त कलेवर में भी इतने कवियों का जैसे प्रामाणिक, सारगर्भित तथा सौहार्दण रिपीट सौहार सोदाहरण विवेचन के प्रस्तुत कर पाए हैं, उससे इतिहासकार शुक्ल की महानता प्रमाणित होती है। इसी कारण विभिन्न काव्यधाराओं और युगों की साहित्यिक प्रवृत्तियों के निर्धारण में भी उन्हें असाधारण सफलता प्राप्त हुई है। रीति ग्रंथकारों के आचार्यत्व एवं कवित्व का सूक्ष्म विश्लेषण करते हुए उनकी उपलब्धियों तथा सीमाओं के संबंध में जो निर्णय आचार्य शुक्ल ने दिया, वह बहुत कुछ अंशों में आज भी मान्य है। इस प्रकार हम देखते हैं कि हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन की परंपरा में आचार्य शुक्ल का योगदान अत्यंत महत्वपूर्ण है। इसका इतिहास ही कदाचित अपने विषय का ऐसा पहला ग्रंथ है जिसमें अत्यंत।
जिसमें इस प्रकार हम देख सक, देखते हैं कि हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन की परंपरा में आचार्य शुक्ल का योगदान अत्यंत महत्वपूर्ण है। उनका इतिहास ही कदाचित अपने विषय का ऐसा पहला ग्रंथ है जिसमें अत्यंत सूक्ष्म एवं व्यापक दृष्टि, विकसित दृष्टिकोण, स्पष्ट विवेचन, विश्लेषण और प्रामाणिक निष्कर्षों का सन्निवेश मिलता है। किंतु फिर भी हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि उनके द्वारा इतिहास की रचना उस समय हुई थी जिस, जबकि हिंदी का अधिकांश प्राचीन साहित्य अज्ञात, लुप्त एवं अप्रकाशित अवस्था में पड़ा था तथा उसका प्रामाणिक अध्ययन विश्लेषण नहीं हो पा पाया था। वस्तुतः इतिहासकार से यह अपेक्षा नहीं की जा सकती कि वह इतिहास की सहस्राधिक रचनाओं का स्वयं ही अनुसंधान, अध्ययन, विश्लेषण करके उपलब्ध निष्कर्षों के आधार पर इतिहास की रचना करे, अपितु वह अन्य अनुसंधानकर्ताओं द्वारा उपलब्ध तथ्यों और निष्कर्षों के आलोक के आलोक में अपना कार्य संपादन करता है। यह दूसरी बात है कि उन तथ्यों और निष्कर्षों की ऐतिहासिक व्याख्या वह अपने ढंग से स्वतंत्र रूप में करता है। किंतु आचार्य शुक्ल के इतिहास लेखन के समय तो हिंदी अनुसंधान का आरंभ मात्र ही हो पाया था। इस तथ्य की पुष्टि इस बात से होती है कि सन 1929 तथा सारे हिंदी जगत में लिखे गए शोध प्रबंधों की संख्या तीन चार से अधिक नहीं थी। तीन चार से अधिक नहीं थी। ऐसी स्थिति में इतिहास के लिए, इतिहास के जिस पक्ष का संबंध उनकी स्वतंत्र चिंता एवं विवेचना शक्ति से था, उसमें तो उन्हें स्थायी सफलता मिली, किंतु जो पक्ष इतिहास की आधारभूत सामग्री से संबद्ध था, उसमें उन्हें अनुमान और कल्पना से कल्पना से काम लेना पड़ा, जिसका परिणाम यह हुआ कि इस पक्ष से संबंधित उनके अनेक निष्कर्ष अब अप्रामाणिक सिद्ध हो गए हैं। इससे उनके इतिहास में नए ऐसी त्रुटियों तथा असंगतियों का प्रादुर्भाव हो गया है जो आज के स्थिति में उनके इतिहास के दुर्बल पक्ष को सूचित करती है। इसी प्रकार वीरगाथा काल में इसी प्रकार वीरगाथा काल में उल्लिखित रचनाओं के अस्तित्वविहीन, अप्रामाणिक, परवर्ती या अन्य भाषा के भाषा में रचित सिद्ध हो जाने के कारण भी यह काल आज अत्यंत विवादग्रस्त हो गया है। भक्तिकाल के नामकरण और वर्गीकरण में एक कठिनाई यह हो गई है कि धर्मनिरपेक्ष दृष्टि से राजाश्रयी एवं लोकाश्रयी में काव्य रचना करने वाले कवियों के लिए या राम-कृष्ण के अतिरिक्त किसी अन्य अवतार या देवी-देवता की उपासना करने वाले भक्त कवि के लिए उसमें समुचित स्थान नहीं है। फिर भी यह नामकरण और वर्गीकरण व्यावहारिक दृष्टि से सरल, सुगम एवं मान्य सिद्ध हुआ। भक्तिकाल की भक्तिकाल की ही भांति रीतिकाल में भी नामकरण, सीमा निर्धारण, परंपराओं व काव्यधाराओं का वर्गीकरण वर्ग विशेष के एकपक्षीय बोध का सूचक है, जिससे इस काल के रीतिमुख रीतिमुक्त प्रेममार्गी कवियों, वीर रसात्मक काव्यों के रचयिताओं तथा राजनीतिक एवं वैराग्य संबंधी मुक्तकों के रचयिता कवियों के साथ न्याय नहीं हो पाया। केशव और आचार्य कवि को अलंकारवादी अलंकारवादी तथा पूर्ववर्ती रीतिकवियों को रसवादी घोषित करते हुए उन्हें रीति परंपरा के प्रवर्तक के पद से वंचित करना भी संगत प्रतीत नहीं होता, क्योंकि जहाँ एक ओर केशव ने रसिकप्रिया में रस सिद्धांत का सांगोपांग निरूपण किया है, वहीं दूसरी ओर रीतिकवियों ने प्राय अलंकारों पर अलंकारों पर भी ग्रंथ लिखे हैं। वास्तविकता यह है कि रीति प्रतिपादन के क्षेत्र में इस काल के प्राय सभी रीतिबद्ध कवियों ने न केवल केशवदास द्वारा प्रस्तुत विषयों का अपितु उनकी प्रतिपादन शैली का भी पूरी तरह अनुसरण किया है। ऐसी स्थिति में तथाकथित रीतिकाल ब्रैकेट में या रीति परंपरा ब्रैकेट क्लोज का।
प्रवर्तन केशव से ही मानना ऐतिहासिक दृष्टि से ठीक होगा। विभिन्न काव्यधाराओं तथा परम्पराओं के मूल उत्सों और स्रोतों के यथार्थ अनुसंधान में शुक्ल जी का युगवादी दृष्टिकोण भी बाधक सिद्ध हुआ। उन्होंने साहित्यिक परम्पराओं और प्रवृत्तियों को युग विशेष की चित्तवृत्ति के प्रतिबिंब के रूप में ही ग्रहण किया, उन तथ्यों तथा स्रोतों की अपेक्षा की जिसका संबंध पूर्व परंपरा से है। परिणाम यह हुआ कि उन्होंने पूर्व मध्यकाल की विभिन्न धाराओं और प्रवृत्तियों को तदयुगीन तदयुगीन मुस्लिम प्रभाव की देन के रूप में स्वीकार कर लिया। जैसे जैसे भक्ति आंदोलन तदयुगीन निराशा की देन है, संतमत इस्लाम के एकेश्वरवाद के प्रभाव का सूचक है, प्रेमाख्यान परंपरा सूफी मसनवियों से अनुकृत है आदि। इसमें कोई संदेह नहीं कि इस सबसे तदयुगीन वातावरण का भी आंशिक प्रभाव है, किंतु यही सब कुछ नहीं है। इसके विकास को सम्यक् रूप से स्पष्ट करने के लिए संस्कृत, प्राकृत एवं अपभ्रंश की अन्य परंपराओं पर भी विचार करना आवश्यक है आवश्यक था, जो हिंदी की विभिन्न मध्यकालीन काव्यधाराओं के मूल में आधारभूत तत्व की भांति विद्यमान है। वस्तुतः संस्कृत साहित्य की परंपरा परंपराओं, पौराणिक परंपराओं, प्राकृत अपभ्रंश के प्रेमाख्यानों व मुक्तकों की धारणाओं, सिद्धों व नाथपंथियों की गूढ़वाणियों की अपेक्षा करके मध्यकालीन हिंदी काव्य की विभिन्न काव्य धाराओं के वर्तमान स्वरूप की आलोचना भले ही की जा सके, किंतु उसके आधार स्रोत का अनुसंधान और उनके विकासक्रम की ऐतिहासिक व्याख्या संभव नहीं है। आचार्य शुक्ल की नवोन्मेषशालिनी प्रतिभा एवं प्रौढ़ विवेचना शब्द रिपीट प्रौढ़ विवेचना शक्ति के महत्व के समक्ष नतमस्तक होते हुए ही होते हुए भी हमें यह कटु सत्य स्वीकार करना पड़ता है कि इतिहासकार शुक्ल की उपलब्धियाँ उसी सीमा का तक ग्राह्य है जहाँ तक वह उनके आलोचक रूप से संबद्ध है, किंतु जहाँ वह आलोचक से पृथक होकर शुद्ध इतिहास के रूप में अवतरित होते हैं, वहीं उनकी अनेक सीमाएँ स्पष्ट होने लगती हैं। अवश्य ही यह उनकी अपनी सीमाएँ न होकर इतिहास की सीमाएँ हैं, अर्थात जिस काल सीमा में उन्होंने कार्य किया था उसमें कदाचित यह संभव नहीं था कि इतिहास को वह रूप दिया जा सके जो पूर्ववर्ती अनुसंधान से उपलब्ध नूतन तथ्यों और निष्कर्षों के आलोक में संभव है। वस्तुतः उस युग की सीमित ज्ञान राशि को लेकर भी उन्होंने उसे जैसे रूप दिया वह निश्चित ही उनके जैसे व्यक्तित्व के लिए ही संभव था। इतिहास लेखन की परंपरा में आचार्य शुक्ल का महत्व सदा अक्षुण्ण रहेगा, इसमें कोई संदेह नहीं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल। आचार्य शुक्ल के इतिहास लेखन के लगभग एक दशाब्दी बाद आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी इस क्षेत्र में अवतरित हुए। उनकी हिंदी साहित्य की भूमिका क्रम और पद्धति की दृष्टि से इतिहास के रूप में प्रस्तुत नहीं है, किंतु उसमें प्रस्तुत विभिन्न स्वतंत्र लेखों लेखों में कुछ ऐसे तथ्यों और निष्कर्षों का प्रतिपादन किया गया है जो हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन के लिए नई दृष्टि से नई सामग्री और नई व्याख्या प्रदान करती है। जहाँ आचार्य शुक्ल की ऐतिहासिक दृष्टि युग की परिस्थितियों को प्रमुखता प्रदान करती है, वहीं आचार्य द्विवेदी ने परंपरा का महत्व प्रतिष्ठित करते हुए उन धारणाओं और खंडित धारणाओं को खंडित किया जो युगीन प्रभाव के एकांगी दृष्टिकोण पर आधारित थी। उन्होंने अत्यंत सशक्त स्वरों में उद्घोषित किया कि भक्ति आंदोलन न तो तत्युगीन पराजित हिंदी जाति की निराशा से उद्वेलित है और न ही स्व न ही इस्लाम की प्रतिक्रिया है। इसका प्रत्यक्ष प्रमाण यह है कि सातवीं आठवीं शती में जबकि भारत की धरती पर इस्लाम की छाया भी नहीं पड़ी थी, दक्षिण के दक्षिण के वैष्णव भक्तों में भक्ति अपने पूर्व वैभव के साथ विद्यमान थी। इस प्रसंग में उन्होंने स्पष्ट शब्दों में इस्लाम के प्रभाव का खंडन करते हुए लिखा, मैं इस्लाम के महत्व को भूल नहीं रहा हूँ, लेकिन ज़ोर देकर कहना ज़ोर देकर कहना चाहता हूँ कि अगर इस्लाम न आया होता तो भी इस साहित्य का बारह आना वैसा ही होता जैसा आज है। इसी प्रकार उन्होंने संत काव्य परंपरा के स्रोतों का अनुसंधान करते हुए सिद्धों और नाथपंथियों की वाणियों, विचार सरणियों, पद्धतियों व काव्य शैलियों के तुलनात्मक अध्ययन द्वारा यह स्पष्ट किया कि किस प्रकार कवि कबीर आदि इससे प्रभावित हैं। वस्तुतः भाव, विचार, तर्क पद्धति, भाषा, शैली आदि के आधार पर उन्होंने सिद्ध किया कि हिंदी का संत काव्य पूर्ववर्ती सिद्धों व नाथपंथियों के साहित्य का सहज विकसित रूप है, अतः उसे केवल इस्लाम पर आधारित मानने की आवश्यकता नहीं है। हिंदी के प्रेमाख्यानों के भी मूल स्रोतों का अनुसंधान करते हुए उन्होंने प्रतिपादित किया है कि इसमें इसकी कथावस्तु, कथानक, रूढ़ता, रचना शैली, छंद योजना आदि संस्कृत, प्राकृत व अपभ्रंश की ही काव्य परंपराओं का आश्रय है। मध्यकालीन हिंदी काव्य के विविध स्रोतों के अनुसंधान के अतिरिक्त आचार्य द्विवेदी ने संत साहित्य और वैष्णव भक्ति काव्य के ऐतिहासिक मूल्यांकन के लिए नया दृष्टिकोण भी प्रस्तुत किया। शास्त्रीय परंपरा के संरक्षण रिपीट शास्त्रीय परंपरा के संरक्षक महाकवि तुलसीदास के महत्व पर बल देते हुए प्रायः अनेक साहित्यकार संतों को अशिक्षित, असंस्कृत व अविकसित घोषित करके उनकी अवमानना करने का प्रयास करते हैं, जबकि आचार्य द्विवेदी ने वस्तुस्थिति की गहराई घोषित करते हुए लिखा। कभी कभी हास्यास्पद भाव से कबीरदास को शास्त्रज्ञानहीन, सुनी सुनाई बातों का गढ़ने वाले आदि कह दिया जाता है। मानो उस युग में जुलाहे, मोची, धुनिया और अन्यान्य नीची जाति, नीची कही जाने वाली जाति को शास्त्र और वेद का द्वार उनके लिए खुला ही नहीं था और कबीरदास आदि ने जानबूझकर उनकी अवहेलना की थी। सच पूछा जाए तो शास्त्र ज्ञान, तत्व ज्ञान के मार्ग में सब समय साहित्यिक ही नहीं होता और कभी कभी तो युग की तथोक्त नीच जातियों में से आए हुए महापुरुषों का शास्त्र रिपीट शास्त्रीय तर्क जाल से मुक्त होना श्रेयस्कर जान पड़ता है। हिंदी साहित्य की भूमिका के अंतरंग आचार्य द्विवेदी की इतिहास संबंधी कुछ और रचनाएँ भी प्रकाशित हुई हैं। हिंदी साहित्य उद्भव और विकास, हिंदी साहित्य का आदिकाल आदि। इनमें उन्होंने अपने तद्विषयक विचारों को और अधिक व्यवस्थित एवं पुष्ट रूप में प्रस्तुत किया है। इस प्रकार हम देखते हैं कि हिंदी साहित्य के इतिहास की विशेषता महत्वकालीन काव्य के स्तरों व पूर्व परंपराओं के अनुसंधान तथा उनकी अधिक सहानुभूतिपूर्ण व तथा तथ्य यथातथ्य व्याख्या करने की दृष्टि से आचार्य द्विवेदी का योगदान अप्रतिम है। वस्तुतः वे पहले व्यक्ति हैं जिन्होंने आचार्य शुक्ल की अनेक धारणाओं और स्थापनाओं को विचार रिपीट अनेक धारणाओं और विचारों को चुनौती देते हुए उन्हें सबल प्रमाणों के आधार पर खंडित किया। साहित्य साथ ही उनके युग रुचिवादी एकांगी दृष्टिकोण के समानांतर अपने परंपरा रिपीट परंपरापरक दृष्टिकोण को स्थापित करके उन्होंने हिन्दी साहित्य के अध्येताओं के लिए एक व्यापक एवं संतुष्ट संतुलित इतिहास दर्शन की भूमिका तैयार की। वैसे वैज्ञानिक दृष्टि से देखा जा जाए तो किसी भी घटना, रचना या धारा की शुद्ध विकासवादी व्याख्या करने के लिए परंपरा और युग स्थिति दोनों पक्ष ही विचारणीय हैं। आचार्य द्विवेदी ने यहाँ परंपरा पर बल दिया, वहीं आचार्य शुक्ल ने युग स्थिति पर। अंततः कहा जा सकता है कि दोनों के मत इस दृष्टि से एक दूसरे के पूरक हैं। जहाँ तक ऐतिहासिक चेतना व पूर्व परंपरा के बोध की बात है, निश्चय ही आचार्य द्विवेदी हिंदी के सबसे अधिक सशक्त इतिहासकार हैं। पूर्ववर्ती सांस्कृतिक धाराओं, सरणियों और पद्धतियों का जैसा गंभीर अनुशीलन उन्होंने किया तथा मध्यकालीन जनमानस की भाव धाराओं में जैसे गंभीर डुबकी उन्होंने लगाई, वह किसी भी और के लिए संभव नहीं। किंतु फिर भी उन्होंने अपना लक्ष्य आचार्य शुक्ल द्वारा स्थापित इतिहास के स्थूल ढांचे में ही अपनी धारणाओं को समेट देने पर देने का रिपीट समेट देने तक का रखा है, जबकि उन उसे आमूलचूल परिवर्तन कर देने की शक्ति का भी उनमें अभाव नहीं था। शुक्ल जी द्वारा स्थापित प्रथम तीन कालखंडों को बाह्य रूप व भीतरी आधारों की दृष्टि से पूर्णतः झकझोर देने के बाद भी उन्होंने उसे उन्मूलित कर देने का कार्य अपने हाथों से संपादित नहीं किया। शायद यह उनकी अहिंसक दृष्टि का परिणाम है कि वे पूर्व व्यवस्था के सारे दोषों व अवगुणों का उद्घाटन करने के बाद भी अपनी ओर से उन रिपीट अपनी ओर से उनमें परिवर्तन का कोई प्रयास नहीं करते। कदाचित यही कारण है कि उनके इतिहास की रूपरेखा इतिहास की रूपरेखा, काल विभाजन पद्धति का काव्यधारा की नियोजना बहुत कुछ आचार्य शुक्ल के इतिहास के ही अनु अनुरूप है। आचार्य द्विवेदी ने आचार्य द्विवेदी के साथ साथ इस क्षेत्र में अतिरिक्त होने वाले एक अन्य विद्वान डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास 1938 में सिक्स हंड्रेड नाइन्टी थ्री ईस्वी से सिक्सटीन हंड्रेड नाइन्टी थ्री ईस्वी तक की कालविधि को ही लिया है। संपूर्ण ग्रंथ को सात प्रवरणों में विभक्त करते हुए सामान्य रामचंद्र शुक्ल के ही वर्गीकरण का अनुसरण किया गया है। इसका अवश्य, इतना अवश्य है कि युगों व धाराओं के नामकरण में किंचित परिवर्तन कर उन्हें सरल रूप दे दिया गया है। यहाँ निर्गुण ज्ञानाश्रयी शाखा, निर्गुण प्रेमाश्रयी रिपीट निर्गुण प्रेम मार्गी ब्रैकेट में सूफी शाखा जैसे लंबे लंबे नामों के स्थान पर संत काव्य परंपरा, प्रेम काव्य रिपीट संत काव्य, प्रेम काव्य आदि का प्रयोग किया गया है, जो अधिक सुविधाजनक है। वीरगाथा। वीरगाथा काल को चारण काल की संज्ञा देने वीरगाथा काल को चारण काल की संज्ञा देने के अतिरिक्त उससे पूर्व एक संधि काल और जोड़ दिया गया है। यद्यपि इस समय तक अपभ्रंश और हिंदी का भेद भलीभांति स्पष्ट हो चुका था तथा स्वयं डॉक्टर वर्मा ने भी दोनों को भिन्न भिन्न माना है, फिर भी अपभ्रंश के सिद्ध, जैन व नाथपंथियों कवियों की वाणी को हिंदी साहित्य में स्थान देने का वे भी लोभ संवरण नहीं कर पाए। इतनी इतना ही नहीं, उन्होंने स्वयंभू को, जो कि अपभ्रंश के सबसे पहले कवि हैं, हिंदी का पहला कवि मानते हुए हिंदी साहित्य का अपभ्रंश सिक्स सिक्स नाइन्टी थ्री ईस्वी से स्वीकार किया है। ऐतिहासिक व्याख्या ऐतिहासिक व्याख्या की दृष्टि से इस इतिहास आचार्य शुक्ल के गुण दोष का ही विस्तार है। इतिहास कवियों के मूल्यांकन में अवश्य लेखक ने अधिक सहृदयता और कलात्मकता का परिचय दिया है। उन्होंने कवियों के काव्य सौंदर्य का आख्यान करते समय लेखक।
लेखक की लेखनी काव्यमय हो उठी है, जो कि डॉक्टर वर्मा के काव्य पक्ष का संकेत देती है। शैली की इसी सरलता और प्रवाहपूर्णता के कारण उनका इतिहास पर्याप्त लोकप्रिय हुआ है तथा पाठकों को इस बात का अभाव प्रायः खलता खलता रहा है कि यह भक्तिकाल तक ही सीमित है, इसका शेष भाग अलिखित रहा। नागरी प्रचारिणी सभा नागरी प्रचारिणी सभा द्वारा भी हिन्दी साहित्य का बृहत्तर इतिहास प्रकाशित करने की विशाल योजना क्रियान्वित हुई है, जिसके अंतर्गत समस्त हिन्दी साहि हिन्दी साहित्य को सोलह भागों में प्रस्तुत किया गया है। यद्यपि इस ग्रंथ के लेखन के लिए कुछ सामान्य सिद्धांतों और पद्धतियों का निर्धारण निर्धारण कर लिया गया है, फिर भी प्रत्येक खंड अलग अलग विद्वानों के संपादन में तथा विभिन्न लेखकों के सहयोग से निर्मित हुए हैं तथा संपूर्ण ग्रंथ के लेखन में शताधिक लेखकों का सहयोग लिया गया है। ऐसी स्थिति में इसकी उपलब्धियों और सीमाओं के बारे में सामान्य रूप से कुछ कहना कठिन है। वस्तुतः प्रत्येक खंड की सफलता असफलता बहुत कुछ उसके संपादक व सहयोगी मंडल पर निर्भर है। समग्र रूप में यह योजना हिन्दी साहित्येतिहास की बिखरी हुई सामग्री को सूत्रबद्ध कर सकती है, इसमें संदेह नहीं। इतिहास के स्थूल ढांचे के रूप में इसमें आचार्य रामचन्द्र शुक्ल के लिए शुक्ल के इतिहास को ही किंचित संशोधित करके अपनाया गया है। अतः मूल ढांचे के गुण दोष इसमें भी अधिक व्यापक, विस्तृत एवं सफल रूप में विद्यमान हैं। यदि सभी क्षेत्रों में शताधिक लेखकों के स्वतंत्र सहयोग की अपेक्षा कुछ चुने हुए अधिकारी विद्वानों के सामूहिक योग से इसका निर्माण होता तो निस्संदेह इसमें अपेक्षाकृत अधिक एकरूपता, अन्वितता।
अन्विति एवं सजीवता आ पाती। विभिन्न विद्वानों के समूह सामूहिक सहयोग के आधार पर लिखित इतिहास ग्रंथों में हिंदी साहित्य की उल्लेखनीय है, जिसका संपादन डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा ने किया है। इसमें संपूर्ण हिंदी साहित्य के साहित्य को तीन खंडों या कालों में विभक्त किया है आदिकाल, मध्यकाल और आधुनिक काल। काल की काव्य परंपरा का विवरण अविच्छिन्न रूप में प्रस्तुत किया गया है। जहाँ नागरिक प्रचारिणी सभा द्वारा नियोजित इतिहास में आचार्य शुक्ल के इतिहास की रूपरेखा को अधिक ध्यान से रखा गया है, वहीं इसमें यत्र तत्र अधिक स्वतंत्रता से काम किया काम लिया गया है। यही कारण है कि इसमें हम रासो काव्य परंपरा जैसी नई काव्य परंपराओं को भी स्थापित देखते हैं। पर स्थान ही इसमें कुछ दोष भी हैं, जैसे विभिन्न अध्यायों में विभिन्न लेखकों ने इतिहास लेखन की विभिन्न दृष्टियों और पद्धतियों का प्रयोग किया है, जिसमें जिससे इसमें एकरूपता, अन्विति एवं संश्लेषण का अभाव परिलक्षित होता है। फिर भी हिंदी साहित्य की इतिहास-लेखन की परंपरा में इसका विशेष स्थान है।
उपर्युक्त इतिहास ग्रंथ के अतिरिक्त भी अनेक।
शोध प्रबंध और समीक्षात्मक ग्रंथ लिखे गए हैं जो हिंदी साहित्य के संपूर्ण इतिहास को तो नहीं, किंतु उसके किसी एक पक्ष, अंग या काल को नूतन ऐतिहासिक दृष्टि और।
नई वस्तु प्रदान करते हैं। इसका रिपीट इन सब का विवेचन तो यहाँ संभव नहीं, किंतु इसका संक्षेप अवश्य किया जा सकता है। यथा डॉक्टर भगीरथ मिश्र का हिंदी काव्य शास्त्र का इतिहास, डॉक्टर नगेंद्र की रीति काव्य की भूमिका, श्री पर रिपीट श्री परशुराम चतुर्वेदी की उत्तरी भारत की संत परंपरा, श्री प्रभुदयाल मित्तल की चेतन संप्रदाय और उसका साहित्य, डॉक्टर विजयेंद्र स्नातक का राधा वल्लभ संप्रदाय, सिद्धांत और साहित्य, श्री परशुराम चतुर्वेदी का उत्तरी भारत की संत परंपरा, श्री परशुराम मित्तल का चैतन्य संप्रदाय और उनका साहित्य, डॉक्टर विजयेंद्र स्नातक का राधा वल्लभ संप्रदाय, सिद्धांत और साहित्य, श्री विश्वनाथ प्रसाद मिश्र का हिंदी साहित्य का अतीत, श्री चंद्रकांत बाली का पंजाब प्रांतीय हिंदी साहित्य का इतिहास, डॉक्टर टीकम सिंह तोमर का हिंदी वीर काव्य, डॉक्टर मोतीरा मोतीलाल मेनारिया कृत राजस्थानी भाषा और साहित्य व राजस्थानी साहित्य, डॉक्टर केसरीनाथ शुक्ल का डॉक्टर श्री कृष्णलाल और डॉक्टर लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय का आधुनिक काल संबंधी विभिन्न शोध प्रबंध, डॉक्टर नलिन विलोचन शर्मा का साहित्य का इतिहास दर्शन, डॉक्टर सियाराम तिवारी का मध्यकालीन खंडकाव्य, doctor Sarla Shukla, doctor Harikant Srivastava, doctor Om Prakash Sharma विद्वान के प्रेमाख्यान काव्य संबंधी शोध प्रबंध आदि धाराओं ग्रंथ का प्रकाशित हुआ है, जिसके द्वारा हिंदी साहित्य के विभिन्न कालखंडों, काव्यों, काव्य रूपों, काव्य धाराओं, उपधाराओं के साहित्य आदि का प्रकाश पड़ता है। अतः अतः आवश्यकता इस बात की है कि इस शोध प्रबंध में उपलब्ध नूतन निष्कर्षों के आधार पर अद्यतन सामग्री का उपयोग करते हुए नए सिरे से हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा जाए। ऐसा करने से ऐसा करने के लिए आचार्य शुक्ल द्वारा।
स्थापित ढांचे में आमूल-चूल परिवर्तन करना पड़ेगा क्योंकि वह उस सामग्री पर आधारित है जो आज से चालीस पचास वर्ष पूर्व उपलब्ध थी, जबकि इस बीच बहुत सी नई सामग्री प्रकाश में आ गई है। इस लक्ष्य की पूर्ति का एक प्रयास हिंदी साहित्य के वैज्ञानिक इतिहास में हुआ है, जिसमें साहित्य इतिहास के विकासवादी सिद्धांतों की प्रतिष्ठा करते हुए उनके आलोचक में सॉरी रिपीट उनके आलोक में हिंदी साहित्य की नूतन व्याख्या प्रस्तुत करने की चेष्टा की गई है। इस प्रकार गार्सा द तासी से ही लेकर अब तक की परंपरा के संक्षिप्त सर्वेक्षण से यह भलीभांति स्पष्ट हो गया है कि लगभग एक शताब्दी की ही अवधि में हिंदी साहित्य का इतिहास लेखन अनेक दृष्टियों, रूप और पद्धतियों का आकलन और समन्वय करता हुआ संतोषजनक प्रगति कर जाता है, कर गया है। इसका इतना नहीं इतना ही नहीं, हमारे लेखन लेखकों ने न केवल विश्व इतिहास दर्शन के बहुमान्य सिद्धांत और प्रयोगों को अंगीकृत किया है, अपितु उन्होंने ऐसे नए सिद्धांत भी प्रस्तुत किए हैं जिनका सम्यक मूल्यांकन होने पर अन्य भाषाओं के अति इतिहासकार भी उनका अनुसरण करते कर सकते हैं। हिंदी साहित्य इतिहास के आधार। अतः अंत में प्रस्तुत अध्याय की समाप्ति के पूर्व हमें उन स्रोतों व आधारों पर भी दृष्टिपात कर लेना चाहिए जिनमें जिनसे हिंदी साहित्य इतिहास के लेखक में साह रिपीट लेखन में साहित्य रिपीट हिंदी साहित्य इतिहास के लेखन में सहायता ली जाती है। इन्हें हम पाँच वर्गों में विभक्त करते हैं। पहला, साहित्यकारों की प्रकाशित व अप्रकाशित रचनाएँ। दूसरा, साहित्यकारों व साहित्यिक रचनाओं का परिचय प्रस्तुत करने वाली कृतियाँ। तीसरा, साहित्य के विभिन्न अंगों, रूपों, आधारों, धारणाओं व प्रवृत्तियों की व्याख्या से संबंधित आलोचनात्मक व अनुसंधानपरक ग्रंथ। चौथा, प्राचीन साहित्यकारों के काल विभाजन व रचनाकाल के निर्णय में योग देने वाली ऐतिहासिक सामग्री जैसे शिलालेख, वंशावली, प्रामाणिक उल्लेख आदि। विभिन्न युगों की आंतरिक और बाह्य परिस्थितियों व स्थितियों का प्रकाश डालने वाली सामग्री। उपयुक्त वर्गों पर यहाँ कालक्रम रिपीट उपयुक्त वर्गों पर यहाँ क्रमशः विचार किया जा सकता है। प्रस्तुत प्रथम वर्ग में प्रथम वर्ग के अंतर्गत आने वाले आने वाले प्रकाशित रचनाओं की उपलब्धि को तो विशेष कठिन नहीं है, किंतु अप्रकाशित सामग्री की उपलब्धि अवश्य दुष्कर है। नागरी प्रचारिणी सभा तथा अन्य कई साहित्यिक संस्थाओं इस प्रकार इस कार्य में वर्षों से लगी हुई है और उनके द्वारा उपलब्ध रचनाओं का वर्णन खोज रिपोर्ट में प्रकाशित होता है। दुर्भाग्य से इस प्रकार की सहस्राधिक रचनाएँ अभी तक अप्रकाशित पड़ी हैं। द्वितीय वर्ग की प्राचीन रचनाओं में दो सौ बावन वैष्णव की वार्ता, चौरासी वैष्णव की वार्ता, भक्तमाल, गुरु ग्रंथ साहब, भक्तमान भक्तनामावली, कवितावली, कालिदास हज़ारा, सतसई गिराविलास, कवि नामावली, राग साग रिपीट राग सागरोद्भव, राग कल्पद्रुम, श्रृंगार सागर आदि उल्लेखनीय हैं। इनका रचनाकाल सत्रहवीं सदी से लेकर सत्रहवीं सदी से लेकर उन्नीसवीं सदी के अंत तक का है तथा इनसे प्राचीन और मध्यकालीन।